आइए समझते हैं धर्म एवं संस्कृति की परिभाषा पूज्य SHRI DEVKINANDAN THAKUR JI के श्रीमुख से।
श्री राधे राधे। प्यारे प्रभु प्रेमियों, आज मैं आपको बहुत सुंदर एक विषय पर कुछ जानकारियां देना चाहता हूं। वैसे तो आप स्वयं ही निपुण हैं, ज्ञानी हैं, पर फिर भी इन कथाओं को कहकर या इन विषयों पर बोलकर मैं अपनी वाणी को पवित्र करना चाहता हूं। हमारे सत्य सनातन धर्म में जो कहा जाता है, मातृदेवो भव, पितृदेवो भव, आचार्य देवो भव। आज इस कलिकाल में जीव जो है वो इतना सेल्फिश हो गया है कि जन्म देने वाले माँ बाप को भी और अध्यात्म जगत में जन्म देने वाले अपने सदगुरुदेव भगवान को भी जीव स्वार्थ के वशीभूत होकर उनका मान अपमान टाइम टाइम पर, समय समय पर करता रहता है। पहले मैं चर्चा करूंगा अपने माता पिता की। आप सब जो भी लोग अपने माता पिता को प्यार करते हैं, जो लोग अपने माता पिता का सम्मान करते हैं, उनसे मैं पहली प्रार्थना ये करूंगा कि आप इस वीडियो को देखकर शेयर अवश्य करें, क्योंकि हो सकता है कि आपके द्वारा किसी और को भी कुछ जानकारी मिल जाए। पहली बात, हमारे शास्त्रों में ऐसा कहा गया है कि जीव जन्म देने वाले माँ बाप का ऋण सौ जन्मों तक जिंदा, सौ जन्मों तक उनकी सेवा करे अथवा सौ वर्षों तक लगातार उनकी सेवा करता रहे तो भी जन्म देने वाले माँ बाप का ऋण वो उतार नहीं सकता। आप कल्पना नहीं कर सकते, नौ महीने तक जब बच्चे को माँ अपने गर्भ में धारण करती है, आप सिर्फ एक काम करिए, दस किलो नहीं पाँच किलो कोई भी वजन उठाइए और अपने पेट से बांधकर नौ घंटे घूमिए, आपको पता चल जाएगा कि वो वजन उठाने का कितना बड़ा कष्ट आपको उठाना पड़ेगा। लेकिन आपकी माँ को वो वजन वजन नहीं लगा, हमारा और आपका वजन वजन नहीं लगा। और नौ घंटे नहीं, नौ दिन नहीं, पूरे नौ महीने तक हमारी माँ ने हमें गर्भ में धारण किया। जिस वजन को हम नौ घंटे नहीं उठा सकते, उस वजन को हमारी माँ ने चौबीसों घंटे सोते जागते उठते बैठते खाते पीते आते जाते धारण किया। और धारण ही नहीं किया, उसकी देखभाल भी की, उसका सम्मान, उसको बचा के भी रखा और उसे कहीं कोई कष्ट ना हो ऐसी व्यवस्था भी बनाकर रखी। खुद न सोई लेकिन तुम्हें कुछ न हो जाए इतनी गर्भ में भी वो तुम्हारी चिंता करती रही जब हम और आप गर्भ में थे।
तो सौ वर्षों तक जिंदा रहने के बाद अथवा सौ जन्मों तक भी अगर हम अपने माँ बाप की सेवा करें तो भी हम अपने माँ बाप का ऋण नहीं उतार सकते। लेकिन कलयुग में लोग अपने माँ बाप को गालियाँ देते हैं, अपमान करते हैं, पत्नी को पालते हैं, बच्चों पे ध्यान रखते हैं, माँ बाप को कहीं भी हम लोग बहुत जिसी जगह पे तो हम देखते हैं जो वृद्धाश्रम होते हैं, ओल्ड होम होते हैं, वहाँ पर उनको भेज दिया जाता है। जब हम अपने बुजुर्ग माँ बाप का इस तरीके से अपमान करते हैं, हमारे घर का मान सम्मान यह सब समाप्त हो जाता है। पहली बात। दूसरी बात, जो अपने माँ बाप को जिसने हमको जन्म दिया है, सामर्थ्यवान होने के बावजूद भी जो व्यक्ति अपने माँ बाप का पालन पोषण नहीं करता, ऐसे व्यक्ति को यमराज के दूत मरने के बाद उसे यमलोक में लेकर जाते हैं और उसे खाने को क्या देते हैं आप जानते हो? उसे खाने को कुछ और नहीं देते, उसे खाने को उसी का मांस देते हैं। आपको हल्का सा मच्छर खा जाए, हैं, दवाई लगाते हो, उस मच्छर को मार देते हो, लेकिन माँ बाप का अपमान करने वाले व्यक्ति को यमलोक में उसी के शरीर का मांस उसको खिलाया जाता है। दूसरा एक और बात, सामर्थ्यवान होने के बावजूद भी अगर हम अपने माता पिता, अपने पत्नी पति पुत्र, अपने आचार्य मतलब गुरुदेव भगवान और द्वार पर आए हुए अतिथि, चाहे कोई ब्राह्मण हो चाहे अननोन कोई भी, अगर इसका हम पालन पोषण न करें तो you must understand my dear, वो इंसान जिंदा है ही नहीं, वो जीवित होते हुए भी मरे के समान है। जीवित सब समान सो प्राणी, वो मुर्दे के बराबर है। तीसरी बात, हमारे पुराणों में, हमारे शास्त्रों में माँ बाप का इतना सम्मान क्यों है? मातृदेवो भव, सबसे पहले माँ, पितृदेवो भव, द्वितीय पिता। संसार में तुम्हारा हित चाहने वाला तुम्हारे पिता से बड़ा कोई नहीं। जिन लोगों के चक्कर में आकर हम अपने माँ बाप का अपमान करते हैं, दे आर सेल्फिश, वो सिर्फ अपना काम निकालते हैं और निकल जाते हैं, लेकिन हमारे पिता से बड़ा हित चाहने वाला हमारा कोई नहीं हो सकता। कभी कभी माँ भी ममता में आकर हमारी हाँ में हाँ मिला देती है, लेकिन पिता कभी हमारे गलत चीज में हाँ में हाँ नहीं मिलाता है। क्यों? क्योंकि वो जानता है, वो विवेक का इस्तेमाल करता है। जो व्यक्ति माता पिता, ऐसे माता पिता हित करने वाले अपने पिता का और ममता बरसाने वाली अपनी माँ का अपमान करता है, वो जीवित नहीं है, वो जीवित होते हुए भी मरे के समान है। एक और बात मैं आपको बता दूं, हमें ये शरीर किसने दिया है, ये तन किसने दिया है? ये देवताओं ने नहीं दिया है।
ये जो तन दिया है हमें, हमारे माँ बाप ने हमको दिया है। इसलिए इस पृथ्वी के तीन प्रमुख देवता हैं जो हमें दिख रहे हैं, जिनकी पूजा अनिवार्य है, जिनका सम्मान अनिवार्य है, जिनकी सेवा अनिवार्य है, वो है माता पिता और गुरु। ये तीन कभी भी हमारा बुरा नहीं करते, ये तीनों हमारा भला ही करते हैं। इन तीनों की आज्ञा का पालन करना, इन तीनों की सेवा करना, ये हमारी परम ड्यूटी है। हमारा शरीर देवताओं ने नहीं दिया है हमें, ये शरीर जो दिया है, जन्म जो दिया है, ये जन्म चाहे कर्म के अनुसार भगवान ने सब निर्धारित किया है, पर जन्म देने वाली हमारी माँ जो कि पृथ्वी के समान विशाल है, जिसका पृथ्वी के समान विशाल हृदय है, जो ममता ही वर्षाती रहती है, उस माँ ने हमें जन्म दिया है। और उस माँ को देवता तो हमें बाद में मिलेंगे ना, भजन करेंगे तो देवता मिलेंगे, पूजा करेंगे तो देवता मिलेंगे, और कुछ अच्छे कर्म करेंगे तो देवता मिलेंगे। लेकिन माँ जब जन्म ही ना दे तो देवता मिलेंगे कैसे? मानव शरीर ही तुम्हें प्राप्त ना हो तो भजन करोगे कैसे? वो जन्म देने वाली माँ जिसने तुम्हें भजन करने का अधिकारी बनाया, जिसने तुम्हें तीर्थ जाने का अधिकारी बनाया, जिसने तुम्हें दान पुण्य करने का अधिकारी बनाया, ऐसी माँ का अपमान कभी नहीं करना चाहिए, पिता का अपमान नहीं करना चाहिए, सदगुरुदेव भगवान का अपमान नहीं करना चाहिए। एक और प्रमुख बात है, जैसे इस संसार में जन्म देने वाली हमारी माँ है, वैसे ही अध्यात्म में जन्म देने वाले हमारे सदगुरुदेव भगवान हैं, जो हमें दीक्षा देते हैं और जो दीक्षा देकर हमें भगवान की शरणागति करा देते हैं। तो जब दीक्षा मिलती है, जब वो अब वो हमें भगवान की शरणागति कराते हैं, तो जैसे ही शरणागति कराते हैं हमारा एक जन्म हो जाता है, हम भगवान के हो जाते हैं, हमारा संबंध स्थापित हो जाता है। इस पृथ्वी पर महान श्रेष्ठतम भगवान से संबंध स्थापित कराने वाले ऐसे सदगुरुदेव भगवान को आप स्वयं अगर संपूर्ण हैं, आप अगर वरिष्ठ हैं, आप धनवान हैं, आप सामर्थ्यवान हैं, सामर्थ्यवान होने के बावजूद भी अगर इन तीनों का भरण पोषण आप न करें, इनकी भावनाओं का सम्मान न करें, इनकी सेवा आप न करें, तो निश्चित तौर पर यमलोक में हमको कठिन से कठिन दंड का भागीदार बनना पड़ता है। ऐसा मैं नहीं कह रहा हूं, ब्रह्मवैवर्त पुराण में श्री कृष्ण खंड में, श्री कृष्ण जन्म खंड में आप जब ये पढ़ेंगे तो निश्चित तौर पर इन तीनों की चर्चा आपको सुनने को मिलेगी, जो मैंने अभी आपको बताई है। मैं प्रार्थना करता हूं आप सबसे, दुर्लभो मानसो जन्म, ये मानव शरीर बड़ा दुर्लभ है। Don't play with yourself, आप अपने साथ खिलवाड़ मत कीजिए। Please respect your parents, please respect your Guruji, please respect your religion, please respect yourself also.
तो अगर आप सम्मान करेंगे धर्म का, अगर आप अपना सम्मान करेंगे, तो निश्चित तौर पर आप अपने माता पिता के मान सम्मान की लाज रखेंगे, अपने सदगुरुदेव भगवान की सेवा करेंगे। यही भाव मेरे को आपको बताना था। अगर आपको ये भाव अच्छा लगा हो, जन्म देने वाली माँ की आंखों में कभी आंसू ना आए, जन्म देने वाले पिता कभी तुम्हारी वजह से दुखी ना हो, अपमानित ना हो, और तुम्हें इस अध्यात्म जगत में लेने वाले गुरुदेव जिन्होंने तुम्हें भगवान का बनाया, उनका उपहास आपकी वाणी से, उनका सम्मान आपसे होता रहे, यही सब चीज़ें आप ध्यान रखिए। और जो इनका अनादर करता है वो निश्चित तौर पर अपमान का और अपयश का भागीदार होता है, इसमें कोई दो राय नहीं। अगर मेरी बात ये आपको अच्छी लगी हो, बच्चों को जरूर सुनाइएगा, खुद अपने चरित्र से अपने बच्चों को बताइएगा। जब आप खुद अपने माँ बाप और गुरु की सेवा करेंगे तो आपके बच्चे आपके चरित्र से सीखेंगे। आपकी जवानी में अगर सत्कर्म अच्छा होगा तो आपके बुढ़ापे में आपके बच्चे आपकी सेवा करेंगे। तब आपके चेहरे पर एक अद्भुत चमक होगी और तब आपको शायद मेरी बात याद रहेगी कि हमने उस व्यक्ति के मुख से ऐसा सुना था, तो आज वो हमें देखने को मिल रहा है। आई होप कि आप हमेशा खुश रहें, अच्छे रहें, मंगल में रहें, नाचते झूमते गाते रहें अच्छी जगह पर। राधे राधे।
Vishwa Shanti Seva charitable trust के द्वारा चलाए जा रहे सोशल मीडिया से आप सभी भी जुड़ें। यूट्यूब के सब्सक्राइबर बनने के लिए यूट्यूब में टाइप करें देवकी नंदन जी महाराज। फेसबुक पर पूज्य महाराज जी के आधिकारिक पेज को लाइक करने के लिए devkinadan thakur ji सर्च करें। ट्विटर पर पूज्य महाराज जी को D N underscore Thakur underscore ji follow करें।